नमस्कार। आज के इस वीडियो लेक्चर में हम लोग देखेंगे करंट अफेयर के हज़ार क्वेश्चन का सीरीज। हज़ार क्वेश्चन आप इसमें बहुत ही अच्छी तरीके से देखिएगा और इसमें जो भी क्वेश्चन बताया जा रहा है आपको ध्यानपूर्वक से आपको माइंड में सेट करके चलना है। जैसे कि ये आप देखिएगा यूट्यूब पर नए तरीका से, मीन्स कहने का मतलब ये कुछ नया करने वाले हैं इसमें। जैसे कि आप क्लासरूम में आप देखते होंगे कि जैसे टीचर यहाँ से आपको बोल रहे हैं, ठीक है, और आप कान से और आँख से और मन से तीनों एकाग्र करके आप टीचर को देखते हैं तो ज़्यादा देर तक आपको याद रहता है। ओके, ज़्यादा देर तक याद रहता है, इसीलिए आपको ध्यानपूर्वक से इस वीडियो को देखते जाना है। ओके, और देखते देखते आपको जेहन में समाने लगेगा कि हाँ हमें ये क्वेश्चन याद हो रहा है। ओके, तो 100 क्वेश्चन का एक वीडियो होगा, मीन्स एक वीडियो लेक्चर में 100 क्वेश्चन चलेगा। हज़ार क्वेश्चन इसमें शामिल किए हैं, बहुत इंपॉर्टेंट है, चाहे आप जिस भी एग्जाम का तैयारी कर रहे हो। ओके, आप चाहे किसी भी तरह का एग्जाम का तैयारी कर रहे हो, उसमें करंट अफेयर पूछा जा रहा है तो इससे गारंटी है कि इसी से आएगा आपका क्वेश्चन। ओके, तो ध्यानपूर्वक से सुनिएगा 100 के 100 क्वेश्चन। आपसे मेरा विनती है कि आप जिस समय ये वीडियो देख रहे हैं उस समय अदर काम ना करें। तो चलिए हम लोग चलते हैं अपने क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन प्लस आंसर प्लस व्याख्या तीनों साथ में हम आपको बताते जाएंगे। आपको ध्यानपूर्वक से अदम टकटकी लगाकर हमारे चेहरे को देखते रहना है। ओके, तो हम स्टार्ट करते हैं। वन टू थ्री। तो सबसे पहले क्वेश्चन की ओर हम लोग चलते हैं। पहला क्वेश्चन कह रहा है कि आरबीआई के नए गवर्नर कौन बने? कौन बने थे? आप याद कीजिए, 2019-2020 का ये करंट अफेयर चल रहा है। इसको ध्यानपूर्वक से आप रख कर आप अपने से ट्राई करके मन में सोचें। ओके, हम आपको ऑप्शन भी बताएंगे, आंसर भी बताएंगे, उसका डिस्क्रिप्शन भी बताएंगे। थोड़ा सा वीडियो लंबा हो सकता है, लेकिन आपको ध्यान में आ जाएगा कि हाँ कैसे क्या हो रहा है, और आप जाकर एग्जामिनेशन में टिक लगाएंगे अच्छी तरह से। तो आरबीआई के नए गवर्नर कौन हैं? तो ऑप्शन है शक्तिकांत दास, उर्जित पटेल, एन एस विश्वनाथन, महेश भूपति। आपको आंसर याद हो गया होगा कि कौन सा है, तो आंसर हो जाएगा इसका शक्तिकांत दास। ओके, शक्तिकांत दास आरबीआई के 25वें गवर्नर हैं। ओके, अब इसका एक्सप्लेनेशन सुनिए। आरबीआई के गवर्नर बनने से पहले शक्तिकांत दास फाइनेंस कमीशन के सदस्य भी रह चुके हैं। India GDP according to RBI 5% RBI स्थापना 1 अप्रैल 1935 ईस्वी को हुआ था। कहाँ हुआ है भाई? तो मुंबई में। सेकंड क्वेश्चन है, हाल ही में, हाल ही में मोहन बागान एथलेटिक्स क्लब का आजीवन सदस्य किसे बनाया गया है? किसे बनाया गया है? ध्यान कीजिएगा, ऑप्शन आपके सामने ये रहा, अभिजीत बनर्जी, के पारासन, जेनिफर एनिस्टन, इनमें से कोई नहीं। आपको आंसर याद हो गया होगा कि आंसर होगा अभिजीत बनर्जी, भारतीय मूल के वैज्ञानिक नागरिक, मीन्स भारतीय मूल के अमेरिकी नागरिक, सॉरी भारतीय मूल के अमेरिकी नागरिक। तो इसका आंसर हो जाएगा। अब इसका व्याख्या सुनिए। हाल ही में अभी अभिजीत और इनकी वाइफ एस्थर डुफ्लो, एस्थर डुफ्लो, याद रखिएगा एस्थर डुफ्लो इनकी वाइफ है, अर्थशास्त्र में नोबेल पाने वाली इतिहास की पहली जोड़ी बनी। ओके, पहली जोड़ी बनी है। तीसरा क्वेश्चन है, हाल ही में कौन दूसरी बार हरियाणा के मुख्यमंत्री के रूप में शपथ ली? याद कीजिए, आपके सामने ऑप्शन ये रहा, नवीन पटनायक, मनोहर लाल खट्टर, दुष्यंत चौटाला, देवेंद्र कुमार फडणवीस। फडणवीस। आपका आंसर कौन सा हो जाएगा?
सबसे पहले आपको बता देना चाहते हैं व्याख्या। राजधानी इसका चंडीगढ़, राज्यपाल सत्यदेव नारायण आचार्य। हाल ही में हरियाली को बढ़ावा देने के लिए हरियाणा सरकार के द्वारा पौधागिरी अभियान की शुरुआत की गई। अब देखिए हरियाणा का बात हो रहा था, हरियाणा के मुख्यमंत्री कौन बने हैं? तो बने हैं मनोहर लाल खट्टर। खट्टर याद रखिएगा, खट्टर, ओके, याद हो जाएगा आपको। चौथा क्वेश्चन है, इंडियन ऑयल कॉरपोरेशन आईओसी का नया चेयरमैन किसे चुना गया है? आपका ऑप्शन है जी के सतीश, एस एस वी राज रामकुमार, संजीव सिंह, श्रीकांत माधव वैद्य। आपका आंसर हो जाएगा श्रीकांत माधव वैद्य। श्रीकांत माधव वैद्य आपका आंसर हो गया। अब देखिए इसका जो व्याख्या हम दे रहे हैं आपको ध्यानपूर्वक से सुनना है। किसी भी क्वेश्चन का जो व्याख्या दे रहे हैं आपको ध्यानपूर्वक से सुनते जाना है। अब उसी का व्याख्या है, ये संजीव सिंह का स्थान लेंगे, ये जून में अपना पदभार संभालेंगे और इनका कार्यकाल तीन साल का होगा। आईओसी की स्थापना 30 जून उन्नीस सौ उनसठ ईस्वी को हुआ है। कहाँ हुआ है? मुख्यालय इसका है नई दिल्ली में। अब देखिए यहाँ पे जून में अपना पद संभालेंगे बोले हैं तो मतलब 2019 का जून आपको याद रखना है, क्योंकि ये करंट अफेयर है, पूरे एक साल के लेके चल रहे हैं, 2019-20 का है, ये आप ध्यान में रखिएगा। ओके, जून हम बोल रहे हैं तो समझना है आपको कि ये 2019 का जून है। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में हाल ही में N A C N A L C O N A L C O के नए सी एम डी के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? किसे नियुक्त किया गया है? तो आपका ऑप्शन है चंदा कोचर, तपन कुमार चंद, श्रीधर पात्र, संदीप बख्शी। तो आपका आंसर क्या हो जाएगा? आपके मन में आ गया होगा श्रीधर पात्र। ये तपन कुमार चंद का स्थान लेंगे। ओके, ये तपन कुमार चंद का स्थान लेंगे। ओके, तो इसका व्याख्या क्या हो जाएगा? एन ए एल सी ओ, इसका फुल फॉर्म पहले जान लीजिए, नेशनल एल्यूमिनियम कंपनी लिमिटेड। इसका स्थापना हुआ था 7 जनवरी उन्नीस सौ इक्यासी ईस्वी को। इसका मुख्यालय कहाँ है? तो भुवनेश्वर में है। ओके, याद रखिएगा कि कहाँ है, भुवनेश्वर में है। ओके, अगला क्वेश्चन है, राष्ट्रीय जांच एजेंसी एन आई ए के महानिदेशक कौन बने?
आपका ऑप्शन है बाईसी मोदी, के बी मोदी, नीरव मोदी, इनमें से कोई नहीं। आप याद कीजिए वाईसी मोदी इसका करेक्ट आंसर होगा। एनआईए इसका फुल फॉर्म पहले जानिए, national investigation agency. National investigation agency स्थापना दो हज़ार उन-, दो हज़ार नौ में हुआ था। मुख्यालय इसका कहाँ है? तो दिल्ली में है। ओके, अगला क्वेश्चन है बीएआरसी बार्क के नए निर्देशक कौन हैं और कौन हैं? ओके, मतलब कौन चुने गए हैं और कौन हैं। ओके, ऑप्शन है आपका अजीत कुमार मोहंती, अजय त्यागी, राजीव कुमार, इनमें से कोई नहीं। तो आपका आंसर हो जाएगा अजीत कुमार मोहंती। अजीत कुमार मोहंती। बार्क का फुल फॉर्म होता है Bhabha atomic research centre. Bhabha atomic research centre स्थापना इसका हुआ था 3 जनवरी उन्नीस सौ चौरानवे को। संस्थापक है होमी जहांगीर भाभा। मुख्यालय इसका है मुंबई में। ओके, अब देखिए अगला क्वेश्चन है, बहुत इंपॉर्टेंट है, प्रसार भारती के अध्यक्ष कौन बने? प्रसार भारती के अध्यक्ष कौन बने? तो आपका ऑप्शन ये है सूर्यकांत त्रिपाठी, राजीव कुमार, वी के यादव या इनमें से कोई नहीं। तो इसका आंसर हो जाएगा सूर्यकांत त्रिपाठी प्रसार भारती के अध्यक्ष हैं। ओके, प्रसार भारती के अध्यक्ष हैं। अब देखिए इसका जो व्याख्या है बहुत ही इम्पोर्टेंट है। आप देखिए व्याख्या को देखिएगा तो उसमें क्या हम बता रहे हैं आपको, इसमें भी बता, बता रहे हैं, कभी-कभी आ रहा है फुल फॉर्म उसका क्या होता है वो भी बता रहे हैं। अब देखिए इसका जो स्थापना हुआ था 23 नवंबर उन्नीस सौ संतानवे ईस्वी को हुआ था और मुख्यालय इसका कहाँ है तो नई दिल्ली में पड़ता है। ओके, अगला क्वेश्चन है S I D B I, S I D B I के अध्यक्ष कौन बने? अध्यक्ष कौन बने? डॉक्टर सूर्यप्रकाश, विनय त्रिपाठी, सुब्रमण्यम, मोहम्मद मुस्तफ़ा। इसका डायरेक्टली आप आंसर बता सकते हैं डॉक्टर सूर्य प्रकाश। इसका बहुत ज़्यादा चर्चा हुआ था आपके पेपर में, न्यूज़पेपर में। अब देखिए S I D V I का जो स्थापना हुआ था दो अप्रैल, 2 अप्रैल 1990 ईस्वी में। मुख्यालय इसका कहाँ है? लखनऊ, उत्तर प्रदेश में। India, India's GDP according to S I D V I 5.6% है जीडीपी। इंडियाज जीडीपी याद रखिएगा 5.6% है। ओके, अब अगला क्वेश्चन है आपके सामने, भारत के अगले, भारत के अगले थल सेना अध्यक्ष कौन होंगे? अनूप कुमार, करमबीर सिंह, बिपिन रावत, मनोज मुकुंद नरवणे। कौन होंगे? तो आपको याद होगा मनोज मुकुंद नरवणे, मनोज मुकुंद नरवणे। इसका व्याख्या है थल सेना 1 अप्रैल अठारह सौ पंचानवे, मुख्यालय New Delhi, motto service before self. Motto इसका क्या है? Service before self. Okay, अगला क्वेश्चन है, हाल ही में, हाल ही में नौसेना के प्रमुख कौन बने? नौसेना के प्रमुख कौन बने? आपका ऑप्शन ये है admiral Karambir Singh, admiral Sunil Lanba, B S Dhanoa, इनमें से कोई नहीं। ओके, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? Admiral Karambir Singh, admiral Karambir Singh. Okay, अब देखिए इसका जो स्थापना कब हुआ था? नेवी का स्थापना हुआ था 1612 ईस्वी में। मुख्यालय इसका कहाँ है? नई दिल्ली में, याद रखिएगा नई दिल्ली में। इसका मोटो क्या है? मोटो क्या है? शं नो वरुणः। हाल ही में इंडियन नेवी ने ब्रह्मोस मिसाइल का सफलतापूर्वक परीक्षण किया, जो डीआरडीओ के, जो डीआरडीओ के द्वारा तैयार किया गया था। ओके, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, किसके द्वारा आपको पूछ सकता है ये भी, किसके द्वारा तैयार किया गया था, तो आप बता सकते हैं वहां पर कि डीआरडीओ के द्वारा इसको प्रयोग किया गया था। हाल ही में अगला क्वेश्चन है, हाल ही में किसे भारत नया वायुसेना अध्यक्ष नियुक्त किया गया? किसे, किसे किया गया? अब देखिए ऑप्शन है आपके सामने, ऑप्शन है R K Bhadauria, B S Dhanoa, Bipin Rawat, S H S Arora उपाध्यक्ष। मीन्स इसका आंसर आपको डायरेक्टली पता होगा, आर के एस भदौरिया ये बी एस धनोवा का स्थान लेंगे। ओके, अब देखिए इसका जो है व्याख्या क्या है, I A F. I A F का मतलब होता है Indian air force, means Bharat वायुसेना। ओके, अब देखिए इसका स्थापना कब हुआ था? 8 अक्टूबर 1932 ईस्वी को स्थापना हुआ था, याद रखिएगा 8 अक्टूबर 1932 ईस्वी को। अब देखिए मुख्यालय नई दिल्ली। मोटो इसका क्या है? नभः स्पृशम दीप्तम। ओके, इसका मोटो है। अगला क्वेश्चन है, बीएसएफ के महानिर्देशक कौन बनाए गए हैं? बीएसएफ के ऑप्शन है वीके जौहरी, शक्तिकांत दास, रजनीकांत मिश्रा, इनमें से कोई नहीं। तो इसका आंसर डायरेक्टली आप बोल सकते हैं VK Chaudhary. VK Chaudhary. BSF का फुल फॉर्म क्या होता है? बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स। स्थापना इसका हुआ था 1 दिसंबर उन्नीस सौ पैंसठ ईस्वी को। 1 दिसंबर उन्नीस सौ पैंसठ ईस्वी को। मुख्यालय इसका कहाँ है? तो नई दिल्ली में। कहाँ है? नई दिल्ली में। इसका मोटो क्या है? Due, duty unto death, duty unto death. Okay, अगला क्वेश्चन है आपके सामने। अगला क्वेश्चन है भारतीय तटरक्षक बल means Indian coast guard, Indian coast guard, okay, के महानिर्देशक कौन बने? कौन बने? आपका ऑप्शन है के नटराजन, राजेंद्र प्रसाद, करमबीर सिंह, इनमें से कोई नहीं। तो आपका आंसर हो जाएगा के नटराजन। के नटराजन। इसका आईसीजी की स्थापना 1978 ईस्वी में किया गया था। 1978 ईस्वी में। मुख्यालय कहाँ है? तो इसका दिल्ली में है। इसका मोटो क्या है? वी परफेक्ट, वी परफेक्ट, वयम रक्षामः, वयम रक्षामः, वी परफेक्ट, याद रखिएगा मोटो आई आईसीजी की। अगला क्वेश्चन है, एसएसबी के नए महानिदेशक कौन बने हैं? ऑप्शन है V K Johri, Kumar Rajesh Chandra, S S Deswal, इनमें से कोई नहीं। तो आंसर डायरेक्टली आप कह सकते हैं कुमार राजेश चंद्र। इसका आंसर हो जाएगा कुमार राजेश चंद्र। एसएसबी सहस्त्र सीमा बल मीन्स सशस्त्र सीमा बल कह सकते हैं। स्थापना इसका हुआ था उन्नीस ईस्वी में। इसका मुख्यालय कहाँ है? दिल्ली में। अब आता है बात इसका मोटो कहाँ है, मोटो क्या है, कहाँ नहीं, सॉरी, मोटो क्या है? Service security and brotherhood, service security and brotherhood. Okay, अगला क्वेश्चन है, हाल ही हाल ही में एस डब्ल्यू ए सी के नए air officer commanding in chief किसे बनाया गया? किसे बनाया गया?
अब देखिए, बहुत ही इम्पोर्टेंट बात आता है कि आपसे जब भी क्वेश्चन पूछें तो आप डायरेक्टली उसको याद करने का कोशिश करें कि हाँ ये क्वेश्चन हुआ है, इसका आंसर ये है, बिना ऑप्शन दिए हुए, बिना ऑप्शन देखे हुए। अब देखिए, जैसे इसका क्वेश्चन हम इस प्रकार से हम आपको दिए तो आपको डायरेक्टली आपको बताना है कि नहीं इसका आंसर होगा एस के घोटिया, एस के घोटिया। तो एस डब्ल्यू ए सी का फुल फॉर्म क्या होता है? The South Western Air Command, the South Western Air Command. स्थापना हुआ था 23 जुलाई 1980 को। मुख्यालय गांधीनगर में है और गांधीनगर कैरोसिन मुक्त भारत का पहला जिला है। कैरोसिन मुक्त भारत का पहला जिला है। टी आर आई ए मतलब देखिए अगला क्वेश्चन है, टी आर ए आई के नए चेयरमैन के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? किसे नियुक्त किया गया है? तो राम सेवक शर्मा, राम सेवक शर्मा को नियुक्त किया गया है। ओके, इसका जो व्याख्या है, एक्सप्लेनेशन है, टी आर ए आई का फुल फॉर्म होता है telecom regulatory authority of India. स्थापना इसका हुआ था 20 फरवरी उन्नीस सौ संतानवे को। मुख्यालय इसका है नई दिल्ली। अगला क्वेश्चन है, film and television institute of India F T I I के नए अध्यक्ष किसे नियुक्त किया गया? तो आंसर हो जाएगा बृजेंद्र पाल सिंह। इसका, इसका एक्सप्लेनेशन क्या है? इसका एक्सप्लेनेशन है एफ टी आई आई का full form film and television institute of India. मुख्यालय इसका कहाँ है? पुणे, महाराष्ट्र में। स्थापना हुआ था 1960 ईस्वी में। पुणे पहला उल्लू महोत्सव का आयोजन पुणे में ही किया गया था, पुणे में किया गया था। अगला क्वेश्चन है, यूपीएससी, यूपीएससी के नए चेयरमैन कौन बने? अरविंद सक्सेना। इसका आंसर होगा Arvind Saxena. Union Public Service Commission UPSC का फुल फॉर्म है। स्थापना 1 अक्टूबर 1926 ईस्वी को। मुख्यालय कहाँ है? दिल्ली में। यूपीएससी के अध्यक्ष की नियुक्ति भारत के राष्ट्रपति करते हैं, भारत के राष्ट्रपति करते हैं। अगला क्वेश्चन है, भारत के मुख्य चुनाव आयुक्त कौन बने?
कौन बने? आप याद रखिएगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। आप याद है तो आप मन में सोचिए क्या है, मन में सोच लिए होंगे। सुनील अरोड़ा। सुनील अरोड़ा के अलावा दो अन्य चुनाव आयुक्त भी हैं। ओके, सुनील चंद्र और अशोक लवासा। चुनाव आयोग की स्थापना 25 जनवरी 1950 को हुआ था। नेशनल वोटर्स डे कब मनाया जाता है? 25 जनवरी, याद रखिएगा, नेशनल वोटर्स डे। अगला क्वेश्चन है, मुख्य सूचना आयुक्त सीआईसी किसे नियुक्त किया गया? तो आंसर है इसका सुधीर भार्गव। सुधीर भार्गव मुख्य सूचना आयुक्त, सेंट्रल इंफॉर्मेशन कमीशन। ओके, इसका फुल फॉर्म है। स्थापना 120 मीन्स क्या? 120 नहीं, यहाँ पे आप कह सकते हैं 12 अक्टूबर 2005 इसकी स्थापना आरटीआई एक्ट के तहत की गई है। आरटीआई एक्ट के तहत की गई है। भारत के मुख्य न्यायाधीश कौन बने? भारत के मुख्य न्यायाधीश कौन बने बताइए। आंसर आपको मुंह पे होना चाहिए, S A Bobde. S A Bobde, S A Bobde सैंतालीसवां सीजेआई ऑफ इंडिया हैं। सुप्रीम कोर्ट की स्थापना, सुप्रीम कोर्ट की स्थापना 1950 ईस्वी को हुआ था। कहाँ हुआ था? स्थान इसका है नई दिल्ली। नोट, भारत के उच्चतम न्यायालय में मुख्य न्यायाधीश के अलावा अन्य न्यायाधीश की संख्या बढ़ाकर तेरह हो गई है। तेरह नहीं, तैतीस, सॉरी तैतीस याद रखना है, तैतीस हो गई है। यही सब आपके ध्यान में जाएगा। जब जब हम गलती कर रहे हैं आपके दिमाग में जाएगा, उसके बाद हम बोलेंगे तो आपके जहन में समाएगा कि तेरह नहीं तैतीस है। अगला क्वेश्चन, नीति आयोग के उपाध्यक्ष पुनः कौन बनाए गए हैं? तो राजीव कुमार। राजीव कुमार, इसका एक्सप्लेनेशन है एनआईटीआई का, National Institute for Transforming India, National Institute for Transforming India NITI आयोग योजना आयोग के स्थान पर लाया गया था। स्थापना इसका हुआ था 1 जनवरी 2015 को। मुख्यालय इसका है नई दिल्ली में। ओके, याद रखिएगा नई दिल्ली में।
अगला क्वेश्चन है, अगला क्वेश्चन जानने से पहले ध्यान रखिएगा, जब कभी भी आपको मन न लगे देखने में तो वीडियो वहीं पे पॉज कर दीजिएगा। ऐसा नहीं कि आप देखते जा रहे हैं देखते जा रहे हैं, याद कुछ हो नहीं रहा। आप वीडियो वहीं पे पॉज कर दें, उसके बाद फिर से उसको देखें। ओके, अगला क्वेश्चन है, डीआरडीओ के नए उपाध्यक्ष कौन बने हैं? जी सतीश रेड्डी। जी सतीश रेड्डी। डीआरडीओ को फुल फॉर्म होता है डिफेंस रिसर्च डेवलपमेंट ऑर्गेनाइजेशन। स्थापना इसका हुआ था उन्नीस सौ अंठावन ईस्वी में, कहाँ? दिल्ली में। मोटो इसका क्या है? बलस्य मूलम विज्ञानम। सतीश रेड्डी को मिसाइल सिस्टम अवार्ड से सम्मानित किया गया है। अब देखिए अगला क्वेश्चन है, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इसरो के चेयरमैन कौन बने हैं? तो आंसर है इसका सब लोग जानते होंगे, K Sivan. K Sivan. Okay, ISRO Indian Space Research Organisation, स्थापना इसका हुआ था 15 अगस्त उन्नीस सौ उनहत्तर ईस्वी को। मुख्यालय कहाँ है? बेंगलुरु में। के सिवान हाल ही में इन्हें कलाम अवार्ड से सम्मानित किया गया, कलाम अवार्ड से। अब देखिए अगला क्वेश्चन है, राष्ट्रीय उप सुरक्षा सलाहकार डीएनएसए कौन बनाए गए हैं? तो आंसर हो जाएगा दत्ता पडसलगीकर। दत्ता पडसलगीकर डिप्टी एनएसए, इसका आंसर हो जाएगा। अब देखिए इसका व्याख्या ध्यानपूर्वक से सुनना है। एनएसए नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर, स्थापना 19 नवंबर उन्नीस सौ अंठानवे ईस्वी को और मुख्यालय इसका है कहाँ? दिल्ली में। अगला क्वेश्चन है, लोकसभा के महासचिव का कार्यकाल बढ़ाया गया, बढ़ाया गया है और उनका नाम क्या है? स्नेहलता श्रीवास्तव। स्नेहलता श्रीवास्तव है। इसका व्याख्या, इसका व्याख्या क्या हो जाएगा? अब देखिए स्नेहलता हम बोले हैं तो आपको व्याख्या मन में आना चाहिए कि क्या इसका व्याख्या होगा। अब देखिए व्याख्या एकदम ध्यानपूर्वक से कोई भी क्वेश्चन को बोल रहे हैं आपको सुनना है। स्नेहलता श्रीवास्तव मध्य प्रदेश कैडर की आईएएस ऑफिसर है। लोकसभा आर्टिकल इक्यासी, लोकसभा अध्यक्ष ओपी बिरला, लोकसभा सीटों की अधिकतम संख्या पाँच सौ बावन और न्यूनतम 545। ओके, आप व्याख्या में इसको याद रख सकते हैं। आर ए डब्ल्यू रॉ के नए अध्यक्ष कौन बने? सामंत कुमार गोयल। सामंत कुमार गोयल। रॉ का फुल फॉर्म है रिसर्च एंड एनालिसिस विंग। स्थापना इक्कीस सितंबर इक्कीस सितंबर उन्नीस सौ अड़सठ। मुख्यालय नई Delhi. Anil Dhasmana I IPS officer of उन्नीस सौ चौरासी बैच के हैं। आईबी के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? तो इसका आंसर हो जाएगा Arvind Kumar. IB means intelligence bureau. स्थापना कब हुआ था? अठारह सौ सत्तासी ईस्वी में। मुख्यालय इसका नई दिल्ली में। Arvind Kumar IPS officer of उन्नीस सौ चौरासी बैच के हैं। महिला आयोग की उपाध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया गया? रेखा शर्मा। याद रखिएगा रेखा शर्मा। इसका व्याख्या है NWC national committee for women. स्थापना 31 जनवरी उन्नीस सौ बानवे, पारित अधिनियम 1990 में किया गया। बीसीसीआई के अध्यक्ष कौन बने हैं? और ये अपने भारतीय खिलाड़ी हैं तो उनका नाम है सौरव गांगुली, उनचालीसवें अध्यक्ष। कितने नंबर के अध्यक्ष ये बने हैं? सौरव गांगुली कितने नंबर के अध्यक्ष बने हैं? ये भी क्वेश्चन आपके सामने आ सकता है। तो उनचालीसवें नंबर के। Board of control for cricket in India स्थापना 1928 ईस्वी को, मुख्यालय मुंबई में। हाल ही में बीसीसीआई एनएडीए के दायरे में आ चुका है। एनएडीए होता है नेशनल एंटी डोपिंग एजेंसी। हाल ही में डीके जैन बीसीसीआई के पहले लोकपाल बने हैं, लोकपाल बने हैं, याद रखिएगा के डीके जैन। हाल ही में किसे भारतीय लागत लेखाकार संस्थान आईआईसीटी के अध्यक्ष नियुक्त किया गया है? विश्व रूप बसु, विश्व रूप बसु, ओके, याद रखिएगा। इसका व्याख्या है IICT Indian Institute of Cost Accountants. गठन हुआ था 28 मई उन्नीस सौ उनसठ ईस्वी को। मुख्यालय कोलकाता में है। कहाँ है? कोलकाता में। हाल ही में किसे आंध्र प्रदेश का पहला लोकायुक्त नियुक्त किया गया है? Justice P Lakshman Reddy, justice P Lakshman Reddy. इसका व्याख्या हो जाएगा आंध्र प्रदेश की प्रस्तावित राजधानी इसका है अमरावती, मुख्यमंत्री जगन मोहन रेड्डी, राज्यपाल विश्वभूषण हरिचंदन। विश्वभूषण हरिचंदन हाल ही में मुख्य आर्थिक सलाहकार कौन बने हैं? इसका आंसर हो जाएगा कृष्णमूर्ति सुब्रमण्यम। कृष्णमूर्ति सुब्रमण्यम। खास हाल ही में पेश किया गया आम बजट कृष्णमूर्ति सुब्रमण्यम के द्वारा ही तैयार किया गया था। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में भारतीय विशिष्ट पहचान प्राधिकरण UIDAI का नया सीईओ नियुक्त किया गया है, कौन किए गए हैं? Pankaj Kumar. Pankaj Kumar UIDAI the unique identification authority of India, स्थापना 28 जनवरी 2009, 2009 को। ओके, अब अगला क्वेश्चन है। अब देखिए अगला क्वेश्चन आने से पहले आप अभी तक ध्यानपूर्वक से सुन रहे हैं तो लगातार कीजिए, ओके, और ध्यानपूर्वक नहीं सुन रहे हैं तो आप वहीं पे पॉज वीडियो करके फिर कुछ देर के बाद देखें। ओके, मिजोरम के पहले, अगला क्वेश्चन है, मिजोरम के पहले लोकायुक्त कौन बने हैं? तो इसका आंसर है सी लाल शावत, सी लाल शावत। ओके, इसका व्याख्या है मिजोरम की राजधानी आइजोल, मुख्यमंत्री जोरमथंगा। हाल ही में मिजोरम के नए राज्यपाल भी बने हैं पीएस श्रीधरन पिल्लई। हाल ही में सैन्य राजनयिक नियुक्ति होने वाली पहली भारतीय सैन्य कर्मी कौन बनी? अंजलि सिंह। याद रखिएगा अंजलि सिंह। इनकी नियुक्ति रूस में की गई है। रूस की राजधानी मास्को है, करेंसी इसका रूबल है, प्रेसिडेंट इसका है Vladimir Putin, Vladimir Putin. PM Dmitry Medvedev. Okay, अब देखिए अगला क्वेश्चन है, भारतीय राष्ट्रीय विज्ञान कांग्रेस I N S A, I N S A भारतीय राष्ट्रीय विज्ञान कांग्रेस की अध्यक्ष बनने वाली पहली महिला का नाम क्या है? तो आंसर हो जाएगा Chandrima Shah. Chandrima Shah. Indian National Science committee स्थापना 1934 ईस्वी को।
मुख्यालय नई दिल्ली। हाल ही में, अगला क्वेश्चन है, हाल ही में सीबीआई के नए निर्देशक कौन बने हैं? ऋषि कुमार शुक्ला, आईपीएस हैं Rishi Kumar Shukla. CBI central bureau of investigation स्थापना 1941 ईस्वी में, मुख्यालय नई दिल्ली। ओके, अगला क्वेश्चन है, हाल ही में, हाल ही में audit bureau of circulation ABC के अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया गया? मधुकर कामत, मधुकर कामत। ओके, इसका व्याख्या है ABC audit bureau of circulation स्थापना 1948 ईस्वी को, मुख्यालय मुंबई महाराष्ट्र, मुंबई महाराष्ट्र। हाल ही में हिमाचल प्रदेश के नए मुख्य सचिव कौन बने हैं? श्रीकांत बाल्दी, श्रीकांत बाल्दी। राजधानी शिमला। हिमाचल प्रदेश मुख्यमंत्री जयराम ठाकुर, राज्यपाल बंडारू दत्तात्रेय, मुख्य न्यायाधीश लिंग, Lingappa Narayan Swamy, Lingappa Narayan Swamy. Indian cricket academy के अध्यक्ष के रूप में किसे चुना गया है? तो राहुल द्रविड़ को, राहुल द्रविड़ को। Rahul Dravid ICC hall of fame में शामिल होने वाले फिफ्थ भारतीय हैं, फिफ्थ भारतीय हैं। हाल ही में किसे Microsoft India R and D के नए एमडी के रूप में नियुक्त किया गया है? आंसर इसका होगा कौन सा? आंसर सुनने से पहले आपको बताना है कि इसमें से कौन होगा। आदित्य पुरी, विजय शेखर शर्मा, राजीव कुमार, कोई नहीं। देखिए एक बात आप ध्यान से सुन रहे होंगे, तो इस क्वेश्चन को सुने होंगे, इस क्वेश्चन का आंसर आपको खुद ब खुद देना है, कमेंट में लिख कर देना। एक क्वेश्चन, सिर्फ एक क्वेश्चन आपके लिए छोड़े हैं। ओके, अब देखिए अगला क्वेश्चन है, इसको आप कमेंट बॉक्स में लिख के दीजिएगा, तभी हम समझेंगे कि आप ध्यानपूर्वक से कंसंट्रेशन मोड में आप देख रहे हैं। ओके, अगला क्वेश्चन है, तमिलनाडु क्रिकेट एसोसिएशन की पहली महिला अध्यक्ष कौन बनी? Rupa Gurunath, Rupa Gurunath. Tamil Nadu cricket association 1932, Tamil Nadu की राजधानी कहाँ है? चेन्नई। अगला क्वेश्चन है, एयर इंडिया के नए सीएमडी कौन बने हैं?
कौन बने हैं? अश्विनी लोहानी। इससे पहले रेलवे बोर्ड के अध्यक्ष थे। ओके, ये क्वेश्चन नंबर आपका छियालीसवां नंबर है, पचास तक इसमें करेंगे। एयर इंडिया की स्थापना 1930 में मुंबई में हुई थी, लेकिन अब इसका मुख्यालय नई दिल्ली में है। हाल ही में महात्मा गांधी जी ने 150वीं जयंती से एयर इंडिया ने सिंगल यूज प्लास्टिक को पूर्णतः प्रतिबंध और प्रतिबंधित कर दिया है। ओके, अगला क्वेश्चन है, हाल ही में भारतीय सेना में लेफ्टिनेंट कर्नल के पद पर नियुक्त होने वाली पहली महिला कौन बन गई है? पहली महिला कौन बन गई है? पोंग डोमिंग। पोंग डोमिंग यह भारत के अरुणाचल प्रदेश से बिलोंग करती है। अरुणाचल प्रदेश की राजधानी ईटानगर है। मुख्यमंत्री पेमा खांडू, राज्यपाल बीडी मिश्रा है। हाल ही में पावर ग्रिड के अध्यक्ष और सीएमडी के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? किसे नियुक्त किया गया है? कांदी कुप्पा श्रीकांत। कांदी कुप्पा श्रीकांत। व्याख्या है पावर ग्रिड का स्थापना 23 अक्टूबर उन्नीस सौ नवासी ईस्वी को और मुख्यालय हरियाणा गुड़गांव में पड़ता है। ओके, अगला क्वेश्चन है, हाल ही में हाल ही में पंजाब नेशनल बैंक के नए एमडी और सीईओ के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? S S Mallikarjun Rao. S S Mallikarjun Rao. PNB का स्थापना कब हुआ था? पंजाब नेशनल बैंक का उन्नीस सौ चौरानवे ईस्वी में। मुख्यालय नई दिल्ली। टैगलाइन इसका है the name you can bank upon. Last question finally 50 number question है, हाल ही में येस बैंक के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? रवनीत गिल। रवनीत गिल। येस बैंक का स्थापना 2004 ईस्वी में हुआ था। मुख्यालय मुंबई में है। टैगलाइन है एक्सपीरियंस our expertise. हाल ही में अनीता पाई येस बैंक की सीईओ बनाई गई है। तो आपने 50 क्वेश्चन बहुत ही आसानी तरह से देख चुके हैं। थोड़ा सा वीडियो लंबा हो चुका है, 40 मिनट का हो चुका है। हम यहीं पे पूर्ण विराम कहते हैं और अगले वीडियो में भी हम यहीं से स्टार्ट करेंगे 51 नंबर से। 51 नंबर से रेगुलर चलेगा आपका वीडियो। ओके, तो वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। जरूर से जरूर शेयर, लाइक, सब्सक्राइब करें। ओके, धन्यवाद। जय हिंद, नमस्कार।